Assalamu alaikum dear students, I hope you're all fine and doing very good in your life. So today we are going to discuss about the very interesting yet very unique degree of Pakistan, which is BS Dermatology. BS Dermatology से मुतल्लिक तमाम तर इन्फॉर्मेशन जो है मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी, इस वीडियो में डिस्कस करूंगी। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको लगेगा कि ये टर्म जो है वो न्यू है और इसके ऊपर डिस्कशन करना बहुत ज़रूरी है। मेरे लिए भी ये टर्म थोड़ी न्यू थी, तो मुझे जैसे जैसे इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलती गई वैसे वैसे ही मेरा इंटरेस्ट जो है इस डिग्री में डेवलप होता गया। तो I hope ये वीडियो उन लोगों के लिए यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव हो जो कि ऑलरेडी सेकेंड ईयर के एग्जाम्स देके फ्री हो चुके हैं और अब वो चाहते हैं कि उनको एक अच्छा स्कोप और एक अच्छा करियर जो है एज अ डिग्री अवेल करने का मौका मिले, तो वीडियो को आप लोगों ने एंड तक ज़रूर देखना है। आइए जानते हैं कि बेसिकली BS Dermatology में एम क्या है, उसका पर्पस क्या है और आखिर हमें इस डिग्री को क्यों करना चाहिए। तो Dermatology जो टर्म है वो डर्मा से निकाली गई है। ऑब्वियसली डर्मा का वर्ड जिस जिस यूज़ होता है हमें आइडिया हो जाता है कि उसमें skin का ज़रूर कोई ना कोई कनेक्शन होगा। तो बेसिकली ये डिग्री है ही skin की स्टडी के बारे में। इसके अंदर हम skin से रिलेटेड तमाम तर डिजीज़ेस के बारे में डिस्कस करते हैं, डायग्नोसिस करते हैं कि skin की जो प्रॉब्लम्स हैं वो आखिर प्रॉब्लम्स का ट्रीटमेंट तो हर कोई बता देता है, मगर डायग्नोज सिर्फ dermatologist ही कर पाता है कि इसके पीछे रीज़न क्या है, इसके पीछे वजह क्या है, क्या किसी हार्मोनल चेंजेस की वजह से ये सब हो रहा है या जेनेटिकली हो रहा है या अपर सरफेस प्रोसेस की डिस्टर्बेंस की वजह से, जैसे डस्ट हो गई, कोई एलर्जी हो गई, उसकी वजह से सब चीज़ें हो रही हैं। तो ये सब डायग्नोसिस जो है वो dermatologist ही करता है। Dermatologist is a study of skin diseases, but इसके अंदर हम सिर्फ skin को डिस्कस नहीं करते, इसके अंदर हम hair और nails जिसको हम क्यूटिकल्स कहते हैं उनके बारे में भी स्टडी और रिसर्च करते हैं प्रॉपर तरीके से, ताकि आप लोगों को nails की भी अगर कोई डिजीज़ है उसके बारे में भी ट्रीटमेंट पता चल सके। एक होते हैं कॉस्मेटोलॉजिस्ट जो कि आपकी अपर ब्यूटी को मेंटेन करने के लिए डिग्री लेते हैं और प्रोसेस करते हैं और जॉब्स करते हैं, मगर dermatologist बेसिकली अ डॉक्टर होता है, एक डॉक्टर होता है जो कि आपकी hair problem, skin problem, nails problem, हर प्रॉब्लम के पीछे डायग्नोसिस करता है, रिसर्च करता है प्रॉपर तरीके से और इस डिग्री के थ्रू जो है वो आपकी हेल्प करते हैं। तो ये तो हो गई एक ब्रीफ सी डिस्क्रिप्शन जो कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर की Dermatology के हवाले से। अब हम जानते हैं कि पाकिस्तान में ऐसी कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि इस डिग्री को करवाती हैं। तो आप लोग Punjab में देख सकते हैं कि ख्वाजा फरीद मेडिकल इंस्टीट्यूट में वहाँ यहाँ पे ये डिग्री करवाई जाती है। उसके अलावा किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज में इस डिग्री को करवाया जाता है, यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद में करवाया जाता है, उसके बाद पिम्स यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद कैंपस में करवाया जाता है और एक दो और अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पर Dermatology की डिग्री जो है आप वहाँ जाके अवेल कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप लोग सिंध में देखें तो सिंध में बहुत अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं, जैसे लियाकत मेडिकल इंस्टीट्यूट है, मेडिकल एंड डेंटल इंस्टीट्यूट है, वहाँ से इस डिग्री को करवाया जाता है। Shaheed Zulfikar Ali Bhutto medical and dental institute है, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल इंस्टीट्यूट है, वहाँ से भी इस डिग्री को करवाया जाता है। और एक आधी और अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ से आप लोग इस डिग्री को परस्यू कर सकते हैं। अब हम लोग जानते हैं कि इस डिग्री की ड्यूरेशन क्या है और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो ड्यूरेशन ऑब्वियसली बैचलर्स का प्रोग्राम है, तो ये फोर ईयर डिग्री प्रोग्राम है जिसके टोटल एट सेमेस्टर हैं और ईच सेमेस्टर जो है वो सिक्स मंथ्स का है। इसके अलावा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे आएँ तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप लोग एफएससी प्री मेडिकल ही करें, क्योंकि डिजीज़ की डायग्नोसिस जब हम करते हैं तो वो ऑब्वियसली मेडिकल टर्म से रिलेटेड ही कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोग ए लेवल्स भी करते हैं तो आप लोगों को ज़रूरी है कि आप लोगों ने रेलिवेंट सब्जेक्ट्स के अंदर ही ए लेवल्स किया हो, मतलब कि साइंस में किया हो, तो ही आप लोग एलिजिबल हो सकते हैं। फ़ीस स्ट्रक्चर्स की बात करें इसकी, तो फ़ीस जो है अगर आप किसी गवर्नमेंट के अदारे से करते हैं, जैसे किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी है या इस तरह की कोई यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद है, वहाँ से करते हैं तो वो फ़ीस जो है मुनासिब होगी, क्योंकि गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूट्स में फ़ीसेस कम होती हैं कंपैरेटिवली प्राइवेट से। तो गवर्नमेंट के इदारों से अगर आप लोग करते हैं तो वहाँ पे आपकी फ़ीस जो है वो forty thousand to fifty thousand per semester के अकॉर्डिंग आप लोगों को कॉस्ट करेगी। इसके अलावा अगर आप किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूट से करते हैं तो वहाँ पे आपको थोड़ी एक्सपेंसिव होगी। Dermatology और मेडिकल की जितनी भी डिग्रीज़ होती हैं वो प्राइवेट इंस्टीट्यूट में थोड़ी सी कॉस्टली होती हैं, तो वहाँ आपको एटी फाइव थाउजेंड से लेकर वन लाख प्लस भी पड़ सकती है ये डिग्री पर सेमेस्टर के हिसाब से। अब हम लोग बात करते हैं इसके मेरिट की, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि मेरिट जाना बहुत ज़रूरी है। मेरिट क्राइटेरिया क्या होता है, मेरिट एलिजिबिलिटी क्या होता है, मैं सब आपके साथ शेयर करूँगी। आप लोग देख सकते हैं कि गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ का मेरिट, जिधर जिधर किंग एडवर्ड जैसी यूनिवर्सिटी का नाम आए तो वहाँ पे मेरिट ऑब्वियसली एक्सपेक्टेशंस हमारी यही होंगी कि हाई होता है। सिमिलरली Dermatology का जो मेरिट है वो 75 टू 85% वेरी करता है। इसके अलावा इसका एक एग्रीगेट फार्मूला होता है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ में जैसे किंग एडवर्ड में वहाँ पे एंट्री टेस्ट भी लिया जाता है इस डिग्री से मुतालिक, तो आप लोगों को एंट्री टेस्ट के लिए भी मेंटली तौर पर प्रिपेयर होना चाहिए। जैसे पिम्स में भी टेस्ट लिया जाता है तो वहाँ पे आप लोग एंट्री टेस्ट में फिफ्टी परसेंट मार्क्स लेते हैं तो ही आप लोग एलिजिबल होते हैं मेरिट के अकॉर्डिंग। उसके अलावा इसकी मेरिट जो होता है वो seventy five to eighty five percent है गवर्नमेंट में। प्राइवेट की अगर हम लोग बात करें तो वहाँ पे 50 परसेंट मेरिट रिक्वायर्ड होता है, ज़्यादा मेरिट रिक्वायर्ड नहीं होता। अब हम लोग बात करते हैं कि इसके अंदर हम Majors क्या हैं, इसके इसके सब्जेक्ट्स क्या हैं, हम कौन कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं जिस जिसको सुन के हमें इंटरेस्ट डेवलप होता है और हमें लगता है कि ये डिग्री हमारे टाइप की है और हमें इसको स्टडी करना चाहिए। तो आप लोग देख सकते हैं कि इसके अंदर हम बायोलॉजी, स्टैटिस्टिक, कॉस्मेटोलॉजी, इस तरह के एपिजेनेटिक्स का एक सब्जेक्ट पढ़ते हैं, स्किन डिजीज़ के हवाले से एक आधा सब्जेक्ट पढ़ते हैं, इस तरह के बहुत सारे इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं, आप लोग लिस्ट में देख सकते हैं। इसके अलावा अगर हम आगे बढ़ें और जानें तो हमें पता होना चाहिए कि आखिर हम लोग एक मतलब मेडिकल की डिग्री कर रहे हैं, Dermatology कर रहे हैं, चार साल अपनी इस डिग्री में इन्वेस्ट कर रहे हैं, अपना टाइम, अपना पैसा, तो आखिर हमारा स्कोप क्या है, हमारे जॉब्स अपॉर्चुनिटी क्या क्या है। तो मैं आप लोगों को बताऊं कि Dermatology की डिग्री करने के बाद आप लोगों के पास अच्छी ऑप्शंस हैं। आप लोग प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जॉब कर सकते हैं as a dermatologist, government hospital में जॉब कर सकते हैं स्किन स्पेशलिस्ट के तौर पे, dermatologist के तौर पे, hair स्पेशलिस्ट के तौर पे, कॉस्मेटोलॉजिस्ट बन सकते हैं जो कि एस्थेटिक हब्स में होते हैं। इसी तरह एस्थेटिक सेंटर्स में काम कर सकते हैं जहाँ पे स्किन के, nails के, hair के ट्रीटमेंट्स आप लोगों को बताए जाते हैं। उसके अलावा आप लोग रिसर्च लैब्स में काम कर सकते हैं, डायग्नोसिस डिपार्टमेंट में काम कर सकते हैं, न्यूरो के डिपार्टमेंट में भी आप लोग काम कर सकते हैं। इस तरह आप लोगों के पास बहुत अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। एक स्किन डॉक्टर जो होता है वो अच्छी खासी अर्निंग करता है, क्योंकि अब सीजन्स भी ऐसे आते हैं कुछ, जैसे बारिशों के मौसम में एलर्जीज़ वगैरह होती हैं तो स्किन डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। hair की प्रॉब्लम बहुत होती है आजकल की, जो हमारी डाइट है वो भी उस तरह की नहीं है, तो hair प्रॉब्लम्स भी होते हैं, उसके लिए भी डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। क्यूटिकल्स की प्रॉब्लम होती है, nails की, सिर्फ nails को सिर्फ यही नहीं होता कि फैंसी और कॉस्मेटोलॉजिस्ट के पास ही जाके नेल आर्ट करवाना होता है, नहीं, nails की भी काफ़ी डिजीज़ होती हैं जिसका डायग्नोज होना बहुत ज़रूरी होता है, उसके लिए भी हमें डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। तो एक dermatologist और एक स्किन स्पेशलिस्ट जो है वो अच्छी अर्निंग करता है। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव रही हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि आप लोगों के दोस्तों तक भी बैचलर्स की गाइड्स पहुंच सके और उनकी भी हेल्प हो सके एडमिशन के थ्रू। अगर आप लोग चाहते हैं तो मैं एक रिटन गाइड जो है वो इस डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी मेंशन कर दूंगी ताकि आप लोग रिटन मटेरियल के थ्रू भी जो है इसकी वीडियो, उसकी तमाम तर इन्फॉर्मेशन जो है वो देख सकें। मेरी कोशिश थी कि मैं आप लोगों के साथ वीडियो में पूरी इन्फॉर्मेशन जितनी मेरे पास है मैं शेयर कर सकूं। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव रही हो। मैं दोबारा आऊँगी एक और अच्छी सी बीएस गाइड के साथ। मुझे दें इजाज़त, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।